नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 441 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 70 की स्पीड में, दूसरी बार में 80 की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 90 की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। अंततः लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर क्षमा याचना कर ली, लेकिन यदि वह यह काम पहले ही कर लेते तो ना तो उन्हें और ना ही उनकी पार्टी को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता। यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि उन्होंने मजबूरी में माफ़ी मांगी, क्योंकि पहले उन्होंने यह स्पष्टीकरण दिया कि उनकी जुबान फिसल गई थी, फिर यह कहने लगे कि बांग्ला भाषी होने के नाते उन्हें हिंदी का सही ज्ञान नहीं है। यह इसलिए गले नहीं उतरा क्योंकि बांग्ला में भी राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी नहीं कहा जाता। इसके अतिरिक्त लंबे समय से सांसद होने के नाते उन्हें यह सामान्य सी जानकारी होनी चाहिए थी कि जब प्रतिभा पाटिल पहली महिला राष्ट्रपति बनी थीं, तब किसी ने उस तरह की कोई टिप्पणी नहीं की थी जैसी उन्होंने की।
उन्हें यह भी स्मरण होना चाहिए था कि जब नजमा हेपतुल्ला राज्यसभा की उपसभापति थीं, तब भी ऐसा कोई सवाल नहीं उठा था कि उन्हें किस रूप में संबोधित किया जाना चाहिए। निसंदेह यह भी समझ नहीं आया कि अधीर रंजन ने अपनी सफाई में यह क्यों कहा कि राष्ट्रपति चाहे ब्राह्मण हो या मुसलमान अथवा आदिवासी, उनकी पार्टी के लिए राष्ट्रपति ही होता है। पैरा। फिलहाल यह कहना कठिन है कि अधीर रंजन के माफी मांग लेने के बाद इस प्रकरण का पटाक्षेप हो जाएगा या नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति के संदर्भ में उनकी अभद्र टिप्पणी को लेकर संसद में सोनिया गांधी और स्मृति ईरानी के बीच जो तकरार हुई, वह भी एक मुद्दा बन गई है। इसे लेकर संसद में हंगामा भी हुआ। इस सत्र में संसद के भीतर और बाहर जैसा हंगामा हो रहा है, वह अभूतपूर्व भले ना हो, लेकिन यह साफ है कि राजनीतिक विमर्श का स्तर सबसे निचली सतह को छूता हुआ दिख रहा है। इससे बड़ी विडंबना यह है कि इसमें किसी की रुचि नहीं दिख रही कि संसद सही तरह चले। यह जनाकांक्षाओं का निरादर ही नहीं, संसद की गरिमा की अनदेखी भी है। क्या यह विचित्र नहीं कि जो विपक्षी सांसद लोकसभा और राज्यसभा में नारेबाजी और हंगामा करने के आरोप में निलंबित किए गए, वे यह प्रतीति करा रहे हैं कि हंगामा करके सदन न चलने देना ही उनका प्राथमिक दायित्व है।
स्थिति कितनी दयनीय है, यह इससे समझा जा सकता है कि एक बड़ी संख्या में विपक्षी सांसद नारे लिखी तख्तियां लेकर सदन पहुंचते हैं और फिर इसके लिए हर संभव कोशिश करते हैं कि वे किसी तरह संसद टीवी के कैमरों में कैद हो जाएं। इसके बाद वे यह शिकायत भी करते हैं कि उन्हें अपनी बात कहने का अवसर नहीं मिल रहा है। इसे ढोंग ना कहें तो क्या कहें। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। अंततः लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर क्षमा याचना कर ली, लेकिन यदि वह यह काम पहले ही कर लेते तो न तो उन्हें और न ही उनकी पार्टी को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता। यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि उन्होंने मजबूरी में माफ़ी मांगी, क्योंकि पहले उन्होंने यह स्पष्टीकरण दिया कि उनकी जुबान फिसल गई थी, फिर यह कहने लगे कि बांग्ला भाषी होने के नाते उन्हें हिंदी का सही ज्ञान नहीं है। यह इसलिए गले नहीं उतरा क्योंकि बांग्ला में भी राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी नहीं कहा जाता। इसके अतिरिक्त लंबे समय से सांसद होने के नाते उन्हें यह सामान्य सी जानकारी होनी चाहिए थी कि जब प्रतिभा पाटिल पहली महिला राष्ट्रपति बनी थीं, तब किसी ने उस तरह की कोई टिप्पणी नहीं की थी जैसी उन्होंने की।
उन्हें यह भी स्मरण होना चाहिए था कि जब नजमा हेपतुल्ला राज्यसभा की उपसभापति थीं, तब भी ऐसा कोई सवाल नहीं उठा था कि उन्हें किस रूप में संबोधित किया जाना चाहिए। निसंदेह यह भी समझ नहीं आया कि अधीर रंजन ने अपनी सफाई में यह क्यों कहा कि राष्ट्रपति चाहे ब्राह्मण हो या मुसलमान अथवा आदिवासी, उनकी पार्टी के लिए राष्ट्रपति ही होता है। पैरा। फिलहाल यह कहना कठिन है कि अधीर रंजन के माफी मांग लेने के बाद इस प्रकरण का पटाक्षेप हो जाएगा या नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति के संदर्भ में उनकी अभद्र टिप्पणी को लेकर संसद में सोनिया गांधी और स्मृति ईरानी के बीच जो तकरार हुई, वह भी एक मुद्दा बन गई है। इसे लेकर संसद में हंगामा भी हुआ। इस सत्र में संसद के भीतर और बाहर जैसा हंगामा हो रहा है, वह अभूतपूर्व भले ना हो, लेकिन यह साफ है कि राजनीतिक विमर्श का स्तर सबसे निचली सतह को छूता हुआ दिख रहा है। इससे बड़ी विडंबना यह है कि इसमें किसी की रुचि नहीं दिख रही कि संसद सही तरह चले। यह जनाकांक्षाओं का निरादर ही नहीं, संसद की गरिमा की अनदेखी भी है। क्या यह विचित्र नहीं कि जो विपक्षी सांसद लोकसभा और राज्यसभा में नारेबाजी और हंगामा करने के आरोप में निलंबित किए गए, वे यह प्रतीति करा रहे हैं कि हंगामा करके सदन न चलने देना ही उनका प्राथमिक दायित्व है।
स्थिति कितनी दयनीय है, यह इससे समझा जा सकता है कि एक बड़ी संख्या में विपक्षी सांसद नारे लिखी तख्तियां लेकर सदन पहुंचते हैं और फिर इसके लिए हर संभव कोशिश करते हैं कि वे किसी तरह संसद टीवी के कैमरों में कैद हो जाएं। इसके बाद वे यह शिकायत भी करते हैं कि उन्हें अपनी बात कहने का अवसर नहीं मिल रहा है। इसे ढोंग ना कहें तो क्या कहें। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को आखिरी बार में हम लोग 90 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। अंततः लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर क्षमा याचना कर ली, लेकिन यदि वह यह काम पहले ही कर लेते तो न तो उन्हें और न ही उनकी पार्टी को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता। यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि उन्होंने मजबूरी में माफ़ी मांगी, क्योंकि पहले उन्होंने यह स्पष्टीकरण दिया कि उनकी जुबान फिसल गई थी, फिर यह कहने लगे कि बांग्ला भाषी होने के नाते उन्हें हिंदी का सही ज्ञान नहीं है। यह इसलिए गले नहीं उतरा क्योंकि बांग्ला में भी राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी नहीं कहा जाता। इसके अतिरिक्त लंबे समय से सांसद होने के नाते उन्हें यह सामान्य सी जानकारी होनी चाहिए थी कि जब प्रतिभा पाटिल पहली महिला राष्ट्रपति बनी थीं, तब किसी ने उस तरह की कोई टिप्पणी नहीं की थी जैसी उन्होंने की।
उन्हें यह भी स्मरण होना चाहिए था कि जब नजमा हेपतुल्ला राज्यसभा की उपसभापति थीं, तब भी ऐसा कोई सवाल नहीं उठा था कि उन्हें किस रूप में संबोधित किया जाना चाहिए। निसंदेह यह भी समझ नहीं आया कि अधीर रंजन ने अपनी सफाई में यह क्यों कहा कि राष्ट्रपति चाहे ब्राह्मण हो या मुसलमान अथवा आदिवासी, उनकी पार्टी के लिए राष्ट्रपति ही होता है। पैरा। फिलहाल यह कहना कठिन है कि अधीर रंजन के माफी मांग लेने के बाद इस प्रकरण का पटाक्षेप हो जाएगा या नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति के संदर्भ में उनकी अभद्र टिप्पणी को लेकर संसद में सोनिया गांधी और स्मृति ईरानी के बीच जो तकरार हुई वह भी एक मुद्दा बन गई है। इसे लेकर संसद में हंगामा भी हुआ। इस सत्र में संसद के भीतर और बाहर जैसा हंगामा हो रहा है वह अभूतपूर्व भले ना हो, लेकिन यह साफ है कि राजनीतिक विमर्श का स्तर सबसे निचली सतह को छूता हुआ दिख रहा है। इससे बड़ी विडंबना यह है कि इसमें किसी की रुचि नहीं दिख रही कि संसद सही तरह चले। यह जनाकांक्षाओं का निरादर ही नहीं, संसद की गरिमा की अनदेखी भी है। क्या यह विचित्र नहीं कि जो विपक्षी सांसद लोकसभा और राज्यसभा में नारेबाजी और हंगामा करने के आरोप में निलंबित किए गए, वे यह प्रतीति करा रहे हैं कि हंगामा करके सदन न चलने देना ही उनका प्राथमिक दायित्व है। स्थिति कितनी दयनीय है यह इससे समझा जा सकता है कि एक बड़ी संख्या में विपक्षी सांसद नारे लिखी तख्तियां लेकर सदन पहुंचते हैं और फिर इसके लिए हर संभव कोशिश करते हैं कि वे किसी तरह संसद टीवी के कैमरों में कैद हो जाएं। इसके बाद वे यह शिकायत भी करते हैं कि उन्हें अपनी बात कहने का अवसर नहीं मिल रहा है। इसे ढोंग ना कहें तो क्या कहें।
स्टॉप।